चार आने का हिसाब। बहुत समय पहले की बात है, चंदरपुर का राजा बड़ा प्रतापी था। दूर दूर तक उसकी समृद्धि की चर्चाएँ होती थी। उसके महल में हर एक सुख सुविधा की वस्तुएँ उपलब्ध थी, पर फिर भी उसका मन अंदर से अशांत रहता था। उसने कई ज्योतिषियों और पंडितों से इसका कारण जानना चाहा। किसी ने अंगूठी पहनाई तो किसी ने यज्ञ कराए, पर फिर भी राजा का दर्द दूर नहीं हुआ, उसे शांति नहीं मिली। एक दिन भेष बदलकर राजा अपने राज्य की सैर पर निकला। घूमते घूमते एक खेत के निकट पहुँचा। तब उसकी नज़र एक किसान पर पड़ी। किसान ने फटे पुराने वस्त्र धारण किए हुए थे और वह पेड़ के नीचे छांव पर बैठकर भोजन कर रहा था। किसान के वस्त्र देखकर राजा के मन में एक ख्याल आया कि वह किसान को कुछ स्वर्ण मुद्राएँ दे दे ताकि उसके जीवन में कुछ खुशियाँ आ सके। राजा किसान के सम्मुख जाकर बोला, मैं एक राहगीर हूँ, मुझे तुम्हारे खेत पर यह चार मुद्राएँ मिली हैं। चूँकि यह खेत तुम्हारा है, इसलिए यह मुद्राएँ भी तुम रख लो। किसान, ना ना सेठ जी, ये मुद्राएँ मैं नहीं रख सकता, इसे आप ही रखें या किसी गरीब को दान कर दें, मुझे इसकी कोई आवश्यकता नहीं। किसान की यह प्रतिक्रिया राजा को बड़ी अजीब लगी। वह बोला, धन की आवश्यकता किसे नहीं होती, भला आप लक्ष्मी को कैसे मना कर सकते हैं? किसान, सेठ जी मैं रोज चार आने कमाता हूँ और उसमें ही मैं खुश हूँ। राजा ने किसान से बोला, क्या आप सिर्फ़ चार आने की कमाई करते हैं और उतने में ही प्रसन्न होते हैं? यह कैसे संभव है? किसान बोला, सेठ जी, प्रसन्नता इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आप कितना कमाते हैं या आपके पास कितना धन है। प्रसन्नता उस धन के प्रयोग पर निर्भर करती है कि तुम इस चार आने का क्या क्या कर सकते हो। राजा ने उपहास के लहजे में प्रश्न किया। किसान भी बेकार के बहस में नहीं पड़ना चाहता था। उसने आगे बढ़ते हुए उत्तर दिया, इन चार आनों में से मैं एक आने को कुएँ में डाल देता हूँ, दूसरे से कर्ज चुका देता हूँ, तीसरा उधार दे देता हूँ और चौथा मिट्टी में गाड़ देता हूँ। राजा सोचने लगा, उसे यह उत्तर समझ नहीं आया। वह किसान से इसका अर्थ पूछना चाहता था, पर वो आगे जा चुका था। राजा ने अगले दिन सभा बुलाई और दरबार में कल की घटना कह सुनाई और सबसे किसान के उस कथन का अर्थ पूछना चाहा। दरबारियों में से अपने अपने तर्क पेश करने के लिए कई लोग आए और राजा को कोई भी संतुष्ट नहीं कर पाया। अंत में किसान को ही दरबार में बुलाने का निर्णय दे दिया। बहुत खोजबीन के बाद किसान मिला और उसे कल ही सभा में प्रस्तुत होने की अनुमति दे दी।
राजा ने किसान को उस दिन अपने भेष बदलकर भ्रम करने के बारे में सारी बातें बता दी और कहा, मैं तुम्हारे उत्तर से प्रसन्न हूँ। तुम्हारे चार आने का हिसाब जानना चाहता हूँ। बताओ तुम अपने कमाए चार आने किस तरह खर्च करते हो जो तुम इतना प्रसन्न हो और इतना संतुष्ट रहते हो? किसान बोला, हुजूर, जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं एक आना कुएँ में डाल देता हूँ, यानी अपने परिवार के भरण पोषण में लगा देता हूँ। दूसरे आने से मैं कर्जा चुका लेता हूँ, यानी इसे अपने बूढ़े माँ बाप की सेवा में लगा देता हूँ। और चौथा मैं उधार दे देता हूँ, यानी अपने बच्चों की शिक्षा दीक्षा में लगा देता हूँ। और चौथा मैं मिट्टी में मिला देता हूँ, यानी एक पैसे की बचत कर लेता हूँ, ताकि समय आने पर मुझे किसी से उधार न मांगना पड़े और किसी के सामने हाथ न फैलाने पड़े। मैं इसे धार्मिक, सामाजिक या अन्य आवश्यक कार्यों में लगा सकूँ। अब किसान की बात समझ आ चुकी थी। राजा की समस्या का समाधान हो चुका था कि यदि उसे संतुष्ट और प्रसन्न रहना है तो उसे भी अपने अर्जित के धन को सही सही उपयोग करना होगा। और भी अच्छी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।